Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर मैं बात करूं आज के सेशन की, तो आज हम लोग यहाँ पे सिलॉक्स का Part-02 डिस्कस करेंगे, जहां पे हम लोग स्टार्ट करेंगे आइदर केस से। यानी कि आइदर केस की अगर मैं बात करूं तो एसएससी के एग्जाम में अभी तक जो भी आपके क्वेश्चंस पूछे गए हैं सिलॉक्स से रिलेटेड, वहां पे आइदर केस आपको देखने को नहीं मिला है। बट इन केस अगर फ्यूचर में आपको आइदर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं तो आप उसको आसानी से बना पाए किसी कठिनाई को फेस किए बिना, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे हम लोग आइदर केस को भी डिस्कस करेंगे, एज वेल अगर हम बात करें तो ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चंस को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम आइदर केस के साथ। तो यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं कि आइदर केस का मतलब होता क्या है। आइदर और पर बेस्ड क्वेश्चन अगर हमसे पूछा जाता है तो कैसे हम उन क्वेश्चंस को पिक कर पाए कि यहाँ पे आइदर और का केस लग रहा है, आसानी से हम उन क्वेश्चंस को कैसे बना सकते हैं। तो हर एक बात को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे बिल्कुल डिटेल में विद रीजन, ठीक है। आइदर केस क्यों बनता है, कहाँ बनता है और कहाँ नहीं बनता है। तो सबसे पहले अगर आइदर केस की मैं बात करूं तो समझने का प्रयास करते हैं कि आइदर का मतलब होता क्या है। तो आइदर की अगर मैं बात करूं तो जैसे कि यहाँ पे आपको स्क्रीन पे इमेजेस दिखाई दे रहे हैं, एक आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है कॉफी का कप और एक आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे चाय का कप, ठीक है। तो अगर हम आइदर केस की बात करें तो मैंने आपको मान लीजिए एक स्टेटमेंट दिया, मैंने कहा either you can prefer coffee और टी, या तो आप कॉफी ले सकते हैं या तो आप टी ले सकते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा या तो आप क्या ले सकते हैं, कॉफी ले सकते हैं, आपके पास दूसरा ऑप्शन क्या है, टी का सिर्फ ऑप्शन ही है, ले आप यहाँ पे कुछ भी नहीं सकते, केवल आप फिलहाल अभी देख सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैंने कहा आइदर और की कंडीशन है तो ध्यान दीजिए, अगर आप यहाँ पे कॉफी लेते हैं, अगर आप कॉफी को प्रीफर करते हैं, अगर आप कॉफी को प्रीफर करते हैं तो चाय आपको क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, यानी कि आप चाय फिर नहीं ले सकते, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे चाय को प्रीफर करते हैं तो कॉफी को आपको क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। यानी कि आइदर का मतलब क्या है, आइदर आपका केवल और केवल इन्हीं कंडीशंस में फॉलो करेगा कि यदि आप यहाँ पे कॉफी को प्रीफर करते हैं तो चाय को आपको क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, और यदि आप यहाँ पे चाय को प्रीफर करते हैं तो कॉफी को आपको क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। किसी ने कहा कि भैया हम दोनों लेंगे, किसी ने कहा कि हम चाय भी लेंगे और हम क्या लेंगे, कॉफी भी लेंगे, यानी कि ये हो गई आपकी चाय और ये हो गई आपकी कॉफी। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आपका आइदर केस वैलिड नहीं होगा, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, बोथ कंक्लूजन्स ट्रू वाली सिचुएशन हो जाएगी, यानी कि एक और दो दोनों क्या है, सत्य है वाली यहाँ पे सिचुएशन बनती हुई दिखाई देगी। और किसी ने कहा अगर हम यहाँ पे कॉफी भी नहीं लेंगे और चाय भी नहीं लेंगे तो ये आपकी नाइदर नॉर की कंडीशन हो जाएगी, ना कि आइदर और की, यानी कि ये भी आपका आइदर और का केस नहीं बनेगा।
तो आइदर और का केस कहाँ बनेगा और कहाँ नहीं बनेगा इसके बारे में हम अगर चर्चा करें तो आप दोनों को छोड़ भी नहीं सकते, यानी कि अगर आप महफिल में आए हैं तो कुछ तो लेना पड़ेगा, चाहे फिर आप चाय लीजिए चाहे आप कॉफ़ी लीजिए, ठीक है ना। यानी कि ना तो हम दोनों को ले सकते हैं ना तो हम दोनों को क्या कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं। कंडीशन यहाँ पे ये आइदर और की कि अगर एक यहाँ पे हम प्रिफर कर रहे हैं, अगर हम कॉफ़ी को प्रिफर कर रहे हैं तो चाय हमें क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा, और चाय को हम प्रीफर कर रहे हैं तो कॉफ़ी को हमें छोड़ना पड़ेगा, दोनों को हम एक साथ नहीं ले सकते। आइदर और की कंडीशन ये होती है, ठीक है। तो आई होप कि आपको आइदर का मतलब यहाँ पे समझ में आ गया होगा। अब इन बातों को हम लोग क्वेश्चंस पे कैसे इंप्लीमेंट करेंगे इसके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। तो कुछ आइदर से रिलेटेड जो बेसिक कंडीशंस है वो हम लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं। तो नोट करके आपको जो भी बातें मैं यहाँ पे लिखवा रहा हूँ उसको पहले लिख लेना है। आइदर के लिए क्या क्या कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है, कहाँ आइदर केस बनेगा कहाँ नहीं बनेगा इसके ऊपर भी हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे, क्यों बनेगा क्यों नहीं बनेगा इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बिल्कुल डिटेल से डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग नोट करेंगे both the element should be same, या इसको हम subject and predicate should be same भी लिख सकते हैं। यानी कि हम जिन दो एलिमेंट्स के रिलेशन, जैसे कि सिलॉक्स मैंने क्या कहा, हम लोग यहाँ पे डिफरेंट एलिमेंट्स के बीच में रिलेशन की बात करते हैं, तो यानी कि जिन भी हम एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं दो के दोनों conclusion में उन्हीं हम क्या करेंगे, एलिमेंट्स की बात करेंगे। तो both the elements should be same. दूसरी जो कंडीशन यहाँ आती है, one should be positive. Conclusion, अगर हम conclusion की अगर हम बात करें conclusion के रिस्पेक्ट में, तो वन, चलो लिख देते हैं, one conclusion should be positive and the second should be negative। यानी कि एक conclusion क्या होना चाहिए आपका, पॉजिटिव होना चाहिए, और दूसरा conclusion क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। तीसरे जो यहाँ पे हम कंडीशन की बात करेंगे, किसके किसके बीच में बनता है और किसके किसके बीच में नहीं बनता है, इसके बारे में जो हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो पहले तीसरा पॉइंट लिख लेते हैं। तो तीसरा पॉइंट यहाँ पे हम लोग लिखेंगे जो सबसे इंपॉर्टेंट है, both the conclusion should be false, bracket में लिखेंगे हम लोग यहाँ पे कांट से, यानी कि उसकी पॉसिबिलिटी ट्रू होनी चाहिए लेकिन इंडिविजुअली क्या होना चाहिए, रॉन्ग होना चाहिए, कांट से का केस होना चाहिए। तो both the conclusion should be false individually, ठीक है, यानी कि दोनों conclusion अपने आप में क्या होने चाहिए, फॉल्स होने चाहिए, कांट से का केस, ठीक है। दोनों एलिमेंट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, और एक आपका जो conclusion है वो पॉजिटिव होना चाहिए और दूसरा conclusion क्या होना चाहिए, नेगेटिव होना चाहिए। तो ये कुछ हो गई थ्योरी पर बेस्ड जो आपकी बातें हैं। Practically with reason with logic हम लोग यहाँ पे सभी को समझने का प्रयास करेंगे। चलिए, इतनी बातों को आप लोग फिलहाल नोट करके लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं कि आइदर केस किसका बनता है और किसका नहीं बनता, क्यों बनता है और क्यों नहीं बनता। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करेंगे स्टेटमेंट की। एक स्टेटमेंट हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। स्टेटमेंट लिखने के बजाय मैं सीधे यहाँ पे स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ, यानी कि सम ए आर सी और सम सी आर बी, ये हो गया आपका स्टेटमेंट। अब किसका आइदर केस बनेगा, किसका आइदर केस नहीं बनेगा, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो हमने कहा यहाँ पे कुछ बातों को लिखते हैं, सम ए आर बी और फिर लिखते हैं नो ए आर बी। फिर यहाँ पे हम जो दूसरा आइदर केस देखेंगे, some A are not B और फिर ऑल ए आर बी, इनका आइदर केस बनेगा। और जिनका आइदर केस नहीं बनेगा, some A are B some A are not B और no A R B and all A R B, इनका आइदर केस नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। तो आइदर का मतलब सबसे पहले आपको दिमाग में कौन सी बात रखनी है कि आइदर का मतलब क्या होता है। जैसे कि मैंने आपको चाय और टी दो ऑप्शन से दिए, तो जब आप एक ऑप्शन को प्रेफर करते हैं तो दूसरा ऑप्शन आपको अपने आप क्या करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा। यानी कि दोनों को एक साथ आप पिक भी नहीं कर सकते और दोनों को एक साथ आप छोड़ भी नहीं सकते। और अगर ऐसा होता हुआ यहाँ पे दिखाई देगा, इट मीन्स वहां पे आइदर केस नहीं बनेगा। इसको बिल्कुल हम लोग प्रैक्टिकल वे में बनता हुआ देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आ जाते हैं कि जिनका आइदर केस बनता है, क्यों बनता है।
यहाँ पे अगर मैं बात करूं स्टेटमेंट की, तो स्टेटमेंट में दिया गया है कि सम ए आर क्या है, सी है, और सम सी आर क्या है, बी, यानी कुछ सी ए क्या है, सी है, और कुछ सी क्या है, बी है, ठीक है। अब conclusion की अगर हम यहाँ पे बात करें सम ए आर सी, तो पहली कंडीशन मैंने आपको बताई थी both the element should be same, यानी कि दोनों एलिमेंट अगर हम बात करें, जो कि तीसरी कंडीशन मैंने लिखी थी नोट कराने के बाद, तो यहाँ पे दोनों एलिमेंट आप देख सकते हैं कि सभी के सभी कंक्लूजन्स में क्या है, सेम है। सभी के सभी जो पेयर ऑफ कंक्लूजन्स आपको दिखाई दे रहे हैं सभी में क्या है, यहाँ पे दोनों एलिमेंट सेम है, यानी कि ए और बी की बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो अगर हम सबसे पहले इसको डिस्कस करें, यानी कि some A are B as well as no A R B की, तो हमने कहा दोनों conclusion इंडिविजुअली क्या होने चाहिए, रॉन्ग होने चाहिए, और कौन से वाले फॉल्स केस होना चाहिए आपका, कांट से का केस होना चाहिए, यानी कि पॉसिबिलिटी वहां पे क्या होगी, ट्रू होगी। जहां पे भी आपका आंसर बनता है कांट से पॉसिबिलिटी वहां पे ट्रू होगी। लेकिन अगर आप ध्यान दें कि अगर आप इसकी पॉसिबल, पॉसिबिलिटी बनाते हैं, यानी कि पॉसिबल इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो दोनों स्ट्रक्चर आपका एक साथ एग्जिस्ट नहीं करेगा। दोनों के दोनों conclusion के लिए जो पॉसिबल स्ट्रक्चर बनेगा वो दोनों पॉसिबल स्ट्रक्चर एक साथ नहीं बनाया जा सकता, यानी कि ऐसा कोई पॉसिबल स्ट्रक्चर नहीं बनाया जा सकता जहां पे आपका conclusion ये वाला भी सही हो जाए और ये वाला भी सही हो जाए। यानी कि अगर आप इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाते हैं तो या तो ये सही होगा या तो ये सही होगा, लेकिन दोनों बातें एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकती, या फिर दोनों बातें एक साथ गलत होती हुई आपको दिखाई नहीं देंगी, तो वहां पे आइदर केस बनेगा। तो पॉसिबल स्ट्रक्चर के ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, तो यहाँ पे भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे, एज वेल एज हम लोग यहाँ पे एग्जाम्पल्स की भी चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करें ए और बी की, तो अगर ए और बी का हम सम ए आर बी का पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाएं, तो सम ए आर बी का पॉसिबल स्ट्रक्चर वेरियस तरीके से बनाया जा सकता है। एक तो ये हो गया, फिर अगर हम बात करें तो इस तरीके से हम बना सकते थे, फिर अगर हम बात करें तो हम इस तरीके से बना सकते थे, या हम बात करें तो हम इस तरीके से बना सकते थे। तो आप देख सकते हैं कि सम ए आर बी का हम वेरियस स्ट्रक्चर बना सकते हैं। और यहाँ पे हम सी को अगर बात करें, सी क्या है, कुछ सी ए का पार्ट है और कुछ सी आपके बी का पार्ट है, तो इस तरीके से हम यहाँ पे सी को भी बना सकते हैं, यहाँ पे हम सी को बना सकते हैं, यहाँ पे हम सी को बना सकते हैं, और यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सी को ड्रॉ कर सकते हैं। यानी कि सम ए आर बी के लिए इस इतने प्रकार से हम वेरियस स्ट्रक्चर्स ड्रॉ कर सकते हैं, जिसकी एक पॉसिबिलिटी है, कुछ ए बी हो सकते हैं, इसकी एक संभावना है, जिसके आप ये वेरियस स्ट्रक्चर्स बनते हुए देख रहे हैं। यानी कि इतने प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे कांट से, यानी कुछ ए बी हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, तो इसको हम बोलेंगे कांट से। लेकिन जब हम बात करते हैं नो ए आर बी की, यानी कि कोई भी ए बी नहीं है, तो क्या इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है? तो बिल्कुल बनाया जा सकता है। यानी कि इसी में अगर हम क्या करें, इस प्रकार से हम मार्क कर दें, यानी कि यहाँ पे आपको नो का रिलेशन बनता हुआ दिखाई दे रहा है किसके किसके बीच, ए और बी के बीच। लेकिन अगर ध्यान दीजिए ए और बी के बीच अगर हम नो का रिलेशन बनाते हैं, यानी कि इसको भी हम क्या बोल सकते हैं, इसको भी हम बोल सकते हैं कांट से, यानी कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता।
तो यानी कि अगर हम बात करें इसको हम नो का रिलेशन बनाते हैं तो हम बोलेंगे कांट से, लेकिन जब कोई भी ए बी नहीं होगा, अगर ये वाली पॉसिबिलिटी हम सही मानते हैं तो कहीं पे भी आपका सम ए आर बी आपको सही होता हुआ दिखाई नहीं देगा। और अगर यहाँ पे सम ए आर बी को आपने पॉसिबिलिटी में ट्रू मान लिया तो आपको नो ए आर बी कहीं पे भी सही होता हुआ दिखाई नहीं देगा। अब इसको थोड़ा और डिटेल में समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि मेरे हाथ में क्या है, एक पानी का बॉटल है, ठीक है। इस पानी के बॉटल की अगर मैं बात करूं तो मैंने एक बार आपसे कहा कि ये पानी का बॉटल क्या है, केवल आपको मैं पानी का बॉटल यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसमें पानी है या नहीं है ये आपको नहीं पता। तो मैंने एक बार आपसे कहा कि ये पानी का बॉटल क्या है, कुछ भरा हुआ है, यानी कि इसमें कुछ पानी है। एक बार मैंने आपसे कहा कि इसमें कुछ पानी है तो आपको जानकारी नहीं है कि इसमें पानी है या फिर नहीं है, तो आप क्या कहोगे, कांड से, यानी कि ये बात सही भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है। और दूसरी बार मैंने आपसे कहा कि बॉटल पूरी की पूरी क्या है, खाली है, यानी कि इसमें कुछ भी नहीं है, तो भी आप क्या कहोगे, कांड से। क्यों? क्योंकि पूरी की पूरी बॉटल खाली हो भी सकती है और इसमें पानी हो भी सकता है। तो अगर हम बात करें दोनों की दोनों कंडीशंस की, तो दोनों ही कंडीशंस में आपने क्या कहा कि कांड से, यानी कि हो भी सकता है, ऐसा नहीं भी हो सकता। तो अगर आप ध्यान दीजिए, अगर पहली वाली कंडीशन यहाँ पे सही होती है, यानी कि बॉटल में कुछ अगर पानी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि पूरी बॉटल खाली है, ये बात अपने आप क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। और अगर मैंने कहा कि पूरी की पूरी बॉटल खाली है तो बॉटल में कुछ पानी है, यह बात क्या हो जाएगी, अपने आप ही गलत हो जाएगी। यानी कि दोनों बातें एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकती। अगर बॉटल में कुछ पानी हुआ तो पूरी बॉटल खाली है, यह बात गलत, और अगर पूरी बॉटल खाली है तो बॉटल में कुछ पानी है, यह बात पूरी तरह क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। यानी कि दोनों बातों में से एक बात ही सत्य हो सकती है, दोनों बात एक साथ गलत नहीं हो सकती या दोनों बात एक साथ सही नहीं हो सकती, ठीक है। चलिए, तो अगर हम बात करें यहाँ पे सम ए आर बी का no, no A R B के साथ कैसे बन रहा है इधर केस, यानी कि सम का किसके साथ इधर केस बनता है, नो के साथ बनता है। ये चीज बिल्कुल यहाँ पे रीजन के साथ हम लोगों ने देखा कि सम का आइदर केस बनेगा किसके साथ में, तो नो के साथ में बनता हुआ हमें दिखाई देगा। और पूरा का पूरा जो आपका फोकस है वो किस पे होना चाहिए, वो आपका पॉसिबल स्ट्रक्चर पे होना चाहिए, यानी कि पॉसिबल स्ट्रक्चर पे आपकी बेहतर कमांड होनी चाहिए। तो सम का नो के साथ आइदर केस बनेगा। चलिए बात कर लेते हैं अब यहाँ पे सम नॉट का ऑल के साथ। तो हमने यहाँ पे कहा कि ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है, ए का कुछ हिस्सा बी नहीं, तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, कांड से, यानी कि ए का कुछ हिस्सा बी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कांड से, यानी कि हमें नहीं पता कि ए का कुछ हिस्सा बी है या फिर कुछ हिस्सा बी नहीं है। पूरा का पूरा ए भी आपका बी हो सकता है और पूरा का पूरा बी आपका ए हो सकता है, यानी कि यहाँ पे हमें कुछ भी इनके बारे में पता नहीं है, ठीक है।
अब यहाँ पे अगर हम बात करें ऑल ए आर बी की, ऑल ए आर बी की यानी कि सभी के सभी ए क्या है, बी है, तो इसको भी हम बोलेंगे कांट से, क्योंकि ए और बी के बारे में हमें नहीं पता है। बात करें अगर इनके पॉसिबल स्ट्रक्चर की, ऑल ए आर बी के अगर हम पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे इस प्रकार से बनाया जा सकता है कि सभी के सभी ए क्या है, बी है, और कुछ ए क्या है, सी है, एज वेल एज कुछ सी क्या है, बी है। तो अगर यहाँ पे हमने कहा ऑल ए आर बी, सभी के सभी ए क्या है, बी है, अगर ये बात सत्य है तो कुछ ए बी नहीं है, ये बात डेफिनेटली क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। अगर हमने कहा, ये तो इसका एक्चुअल आंसर है, ठीक है, अगर हमने कहा कि यहाँ पे सभी के सभी ए बी है, अगर इस बात को हम सत्य मान लेते हैं तो यहाँ पे कुछ ए का हिस्सा बी नहीं है, ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। और अगर हम इस बात को सही मान लेते हैं कि ए का कुछ हिस्सा बी नहीं है, यानी कि अगर हम इसको इस प्रकार से बनाते some A are not B, और यहाँ पे हम बना लेते इस प्रकार से सी, अगर इसकी हम पॉसिबिलिटी बनाएं कि कुछ ए बी नहीं है तो पूरा का पूरा ए बी हो जाए, ये बात कभी भी सत्य नहीं होगी। अगर ये सही तो ये गलत, और ये गलत तो ये सही, दोनों बातें एक साथ यहाँ पे सही होती हुई दिखाई नहीं देंगी। जस्ट लाइक कि अगर हम कहें कि ये पूरी बॉटल भरी हुई है, अगर मैंने कहा इस बॉटल के बारे में मैंने अगर आपको जानकारी दी कि ये पानी की एक बॉटल है और आपको यह नहीं पता कि इसमें पानी है या नहीं है, तो यहाँ पे अगर हम आपको दो conclusion दे रहे हैं, पहला ये दे रहे हैं कि यहाँ पे ये पूरी की पूरी बॉटल क्या है, भरी हुई है, तो आप क्या कहोगे, कांड से, क्योंकि ये बॉटल भरी हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती। लेकिन ध्यान दीजिए अगर ये बॉटल पूरी की पूरी भरी हुई तो कुछ बॉटल खाली है, यानी कि इसका कुछ हिस्सा क्या है, खाली है, ये बात बिल्कुल क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। और यह बॉटल अगर कुछ खाली है तो पूरी बॉटल भरी है, ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। अगर कुछ खाली हुआ तो पूरी भरी नहीं हो सकती, और पूरी भरी हुई तो कुछ खाली नहीं हो सकती। तो किसी ने कहा कि सर दोनों बातें एक साथ गलत भी तो हो सकती है, हमने कहा कैसे, तो आपने कहा कि अगर पूरी बोतल खाली हुई तो, तो हमने कहा अगर पूरी बोतल खाली हुई तो पूरी बोतल भरी है, ये बात भी गलत। लेकिन भाई साहब कुछ बोतल खाली है, ये बात गलत कहाँ से होगी? अगर पूरी की पूरी हंड्रेड परसेंट बोतल खाली है तो टेन परसेंट बोतल खाली है, ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, ये बात भी क्या करेगी, एग्जिस्ट करेगी। यानी कि ध्यान दीजिए, जब पूरी बोतल क्या होगी, भरी होगी तो कुछ बोतल खाली है, ये बात बिल्कुल गलत, और अगर कुछ बोतल खाली है तो पूरी बोतल भरी है, ये बात बिल्कुल गलत। यानी कि अगर हम बात करें आइदर केस की, तो सबसे पहले आइदर केस उन एलिमेंट्स के बीच बनेगा जिन एलिमेंट्स के बीच हमारे पास डायरेक्ट रिलेशन यहाँ पे नहीं दिया गया है, ठीक है। दूसरी चीज की दोनों conclusion क्या होनी चाहिए, इंडिविजुअली फॉल्स होनी चाहिए, वो भी कौन सा वाला फॉल्स, कांट से वाला, यानी कि पॉसिबल स्ट्रक्चर उनका बनना चाहिए। अब पॉसिबल स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दोनों के ही पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाए जा सकते हैं, लेकिन अगर आप ये वाला स्ट्रक्चर बनाते हो तो ये नहीं बनाया जा सकता, और ये वाला बनाते हो तो ये नहीं बनाया जा सकता। यानी कि दोनों पॉसिबल स्ट्रक्चर्स को हम एक साथ लेकर के नहीं चल सकते, इसलिए यहाँ पे केस क्या बनेगा, आइदर और, यानी कि आंसर जो हमारा हम मार्क करेंगे वो क्या करेंगे, आइदर conclusion वन और conclusion टू follows. ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं सम ए आर बी और some A are not B का आइदर केस क्यों नहीं बनता, रीजन के साथ समझने का हम लोग यहाँ पे प्रयास करेंगे। और सिलॉक्स की जैसे कि मैंने कहा अभी तो आइदर केस यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। प्रीवियस जो सेशन रहा हमारा, अगर हम बात करें पीएससी की, तो वहाँ पे हमने आइदर केस को डिस्कस नहीं किया था, जैसा कि यहाँ पे नहीं पूछा जाता है SSC में, उसी प्रकार पीएससी में भी आपको देखने को नहीं मिला था। लेकिन इस बार के एग्जाम में आइदर केस तो नहीं, लेकिन हाँ ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, तो ओनली अ फ्यू पर बेस्ड यहाँ पे कॉन्सेप्ट को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये तो हो गई बात कि किनका आइदर केस बनता है, किनका आइदर केस नहीं बनता। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात जो हमें समझनी है वो क्या है, उसको देख लेते हैं। तो जब हम बात करेंगे किसकी, some A are not B और ऑल ए आर बी की, तो यहाँ पे हम लोग नोट करके लिखेंगे sequence should be same. Sequence किसका, दोनों एलिमेंट का। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे दोनों एलिमेंट का जो सीक्वेंस है वो क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तभी यहाँ पे आपका आइदर केस बनेगा। अगर इनके सीक्वेंस में हमने हेर फेर कर दी तो यहाँ पे आपका आइदर केस नहीं बनेगा। क्यों ऐसा होता है इसके बारे में भी चर्चा हम करेंगे। जबकि अगर हम बात करें सम ए आर बी की और यहाँ पे नो ए आर बी की, तो यहाँ पे आपका सीक्वेंस मैटर नहीं करेगा। तो यहाँ पे सीक्वेंस मैटर क्यों करता है, यहाँ पे सीक्वेंस मैटर क्यों नहीं करता, दोनों की हम चर्चा करेंगे। यहाँ पे सीक्वेंस आपका क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो क्या सीक्वेंस के चेंज करने पे यहाँ पे क्या बदलाव आता है, क्यों सीक्वेंस सेम होना चाहिए, इसकी भी हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। तो सीक्वेंस अगर हम यहाँ पे इसका चेंज कर देते हैं तो क्या तो ये आपका आइदर केस बनेगा। अगर यहाँ पे हम कर देते हैं बी, यहाँ पे हम कर देते हैं ए, तो अगर हम बात करें इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर की, यानी कि some A are not B और यहाँ पे ऑल बी आर ए, तो देखो एक ऐसा स्ट्रक्चर हम यहाँ पे बनाएंगे ऑल बी आर ए और some A are not B का, ये हो गया आपका सी। तो देखो यहाँ पे हमने क्या किया, एक ही स्ट्रक्चर में दोनों बातों को एग्जिस्ट करा दिया कि यहाँ पे कुछ ए का हिस्सा क्या नहीं है, बी नहीं है, साथ ही साथ सभी के सभी बी आपके क्या हो गए, ए हो गए, यानी कि दोनों बातें एक साथ यहाँ पे क्या कर जा रही हैं, एग्जिस्ट कर जा रही हैं, इसलिए इनका सीक्वेंस क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। दोनों ही conclusion का सीक्वेंस एलिमेंट का क्या होना चाहिए, दोनों ही conclusion में एलिमेंट का सीक्वेंस सेम होना चाहिए, तभी आपका आइदर केस बनेगा। अदरवाइज सीक्वेंस को चेंज करने पे देखो एक ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे दोनों के दोनों बातें आपकी एक साथ क्या कर जा रही हैं, एग्जिस्ट कर जा रही हैं, इसलिए यहाँ पे आपका आइदर केस नहीं बनेगा। अगर सीक्वेंस में हम इनके चेंज कर देते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, neither conclusion one nor conclusion two follows. ठीक है, यानी, यानी कि ना तो conclusion एक ना तो conclusion दो यहाँ पे आपका अनुसरण करेगा। तो सीक्वेंस यहाँ पे क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं रीजन की, क्यों सीक्वेंस यहाँ पे मैटर करता है।
सीक्वेंस मैटर क्यों करता है, अब इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। चलिए, तो सीक्वेंस क्यों मैटर करता है अगर इसकी बात हम करें तो जब हम बोलते हैं सम ए आर बी, स्टेटमेंट में जब हम बोलते हैं सम ए आर बी, तो सम बी आर ए यहाँ पे आपका रिवर्स केस बनता है, यानी कि सम बी आर ए अगर हम बोलेंगे तो क्या बनेगा, यहाँ पे ट्रू बनेगा। जब हम बोलते हैं नो ए आर बी, जब हम बोलते हैं कोई ए बी नहीं है तो कोई बी ए नहीं, ये बात भी क्या होती है, सही हो जाती है। लेकिन जब हम बात करते हैं some A are not B की, अगर आपने प्रीवियस सेशन नहीं देखा तो यहाँ पे आपको कुछ भी बातें समझ में आने वाली नहीं है, इसलिए अगर आपने प्रीवियस सेशन नहीं देखा तो प्रीवियस सेशन पहले जाकर के देखिए, क्योंकि ये सारे बेसिक जो आपके स्टेटमेंट्स हैं इनको हम लोगों ने बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। यानी कि अगर हम यहाँ पे बोले आपसे some A are not B, यानी कि अगर हमने बोला सम ए आर नॉट बी तो इसका रिवर्स केस नहीं बनता, सम बी आर नॉट हम नहीं बोल सकते, वो क्या बनता है यहाँ पे कांड से बनता है। क्यों बनता है इसके ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। और जब हम बोलते हैं ऑल ए आर बी, जब हम बोलते हैं ऑल ए आर बी, तो यहाँ पे अगर हम बोलेंगे ऑल बी आर ए तो भी क्या बनेगा, कांड से बनेगा, यानी कि इनका रिवर्स हम केस नहीं देखने को मिलता हमें, इनका रिवर्स केस हम डायरेक्टली नहीं बना सकते। आंसर क्या मिलता है हमें, कांड से मिलता है। इसलिए यहाँ पे सीक्वेंस आपका मैटर करता है, यानी कि सीक्वेंस क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए किसमें, जब हम बात करेंगे सम नॉट और ऑल की। लेकिन जब हम बात करेंगे सम की और नो की तो यहाँ पे सीक्वेंस आपका मैटर नहीं करेगा। ये हो गया कि इनका आइदर केस बनता है, क्यों बनता है, हर एक चीज का हम लोगों ने logic के साथ, रीजन के साथ यहाँ पे डिस्कस किया। अब हम बात करेंगे कि इनका आइदर केस क्यों नहीं बनता है, इनका आइदर केस क्यों नहीं बनता, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो किसी भी चीज़ को एक्सेप्ट करने से पहले आपके पास क्या होना चाहिए, एक वैलिड रीज़न होना चाहिए। अगर आपके पास एक वैलिड रीज़न है तब तो आप उस चीज़ को फॉलो करिए, अदरवाइज कहीं ना कहीं आपको फिर कंटिन्यूटी की ओर बढ़ते रहना होगा कि आपको एक प्रॉपर, एक वैलिड रीज़न, एक वैलिड logic नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम बात करेंगे सम और सम नॉट की, तो बहुत सारी जगहों पे आपको सम और सम नॉट का भी आइदर केस देखने को मिलता है। क्यों नहीं बनेगा इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे। जैसा कि हमने आइदर को समझा कि आइदर का मतलब होता क्या है, तो यहाँ पे अगर दोनों बातें एक साथ आपकी एग्जिस्ट कर रही थी तो यहाँ पे सीक्वेंस चेंज करने के बाद आपको आइदर केस बनता हुआ दिखाई नहीं दिया। उसी प्रकार हम यहाँ पे बात करेंगे, इसको मैं करेक्ट कर देता हूँ।
ठीक है, चलो अब हम इसी प्रकार बात करेंगे कि यहाँ पे आइदर केस नहीं बनता तो क्यों नहीं बनता, उसके पीछे का कारण क्या है। ठीक है, तो अगर हमने कहा सम ए आर बी, कुछ ए क्या है बी है, फिर हम बोल रहे हैं some A are not B, तो अगर हम दोनों को एक साथ एग्जिस्ट करा दें, दोनों पॉसिबिलिटीज हमारी एक साथ सही हो जाए, तो यहाँ पे आइदर केस हमको बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। तो जैसे कि अगर हमने कहा सम ए आर बी, तो यहाँ पे डायरेक्टली हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे कांट से। हम क्या बोलेंगे, चलिए हम यहाँ पे बोलेंगे कांट से, यानी कुछ ए बी हम तो बोलेंगे कि हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। इसी प्रकार जब हमने कहा सम ए आर not be, तो हम बोलेंगे कांट से, यानी कि हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। तो क्या यहाँ पे ऐसा पॉसिबल है कि अगर हम यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाएं कि कुछ ए क्या हो जाए, बी हो जाए, और हमने कहा कुछ ए क्या है, सी है, एज वेल एज कुछ बी भी क्या है, सी है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम बात करें कि कुछ ए बी नहीं है, तो ध्यान दीजिए इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट का एक ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे कुछ ए बी है, यह भी आपका एग्जिस्ट कर रहा है, एज वेल एज कुछ ए बी नहीं है, यह बात भी क्या हो रही है, सही हो रही है। यानी कि अगर इसको हम इस बॉटल के एग्जाम्पल से समझें तो हमने आपको बॉटल, ये पानी की एक बॉटल है, इसके बारे में जानकारी दी, और जब हमने कहा कि कुछ बॉटल भरी है तो आप क्या बोलोगे, कांट से, और जब आपसे बोला गया कि कुछ बॉटल खाली है तो आपने कहा कांट से। यानी कि क्या दोनों बातें एक साथ गलत हो सकती हैं या दोनों बातें एक साथ सही हो सकती हैं? तो ध्यान दीजिए दोनों बातें एक साथ यहाँ पे गलत होती हुई आपको, सॉरी, दोनों बातें यहाँ पे आपको एक साथ सही होती हुई दिखाई देगी। कैसे दिखाई देगी? मान लेते हमने कहा आधी बॉटल में क्या है, पानी है, आधी बॉटल में पानी है या बॉटल यहाँ तक क्या है, भरी है। अगर बॉटल यहाँ तक भरी है तो कुछ बॉटल भरी है, ये बात भी क्या हो गई, सही हो गई पॉसिबिलिटी के तौर पे। और कुछ बॉटल खाली है, क्योंकि बॉटल में आधा ही पानी है तो ऑब्वियस सी बात है कुछ बॉटल खाली, ये बात भी क्या हो गई, सही हो गई। यानी कि दोनों बातें एक साथ यहाँ पे आपको एग्जिस्ट होती हुई दिखाई दे रही है, इसलिए यहाँ पे हम इसको आइदर केस कंसीडर नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि आइदर का मतलब क्या था कि अगर एक बात सही हो रही है तो दूसरी बात वहां पे एग्जिस्ट नहीं कर सकती, और अगर दूसरी बात सही हो रही है तो पहली बात वहां पे एग्जिस्ट नहीं करेगी। यानी कि दोनों बातों का एग्जिस्टेंस एक साथ नहीं होगा। यानी कि यहाँ पे आइदर केस आपका बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्यों? क्योंकि इसका एक ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे आपका कुछ ए क्या हो, बी का हिस्सा हो, एज वेल एज कुछ ए बी का हिस्सा ना हो। दोनों ही बातें यहाँ पे हो सकती हैं। अच्छा, ऐसा स्टेटमेंट में भी मैं आपको बता दूं कि देखो स्टेटमेंट भी इससे आपको इस प्रकार से देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पे भी ये बात आप इसको वैलिड होता हुआ देख सकते हैं।
अगर हमने कहा कुछ ए बी है, कुछ बी सी है और कोई सी ए नहीं है, तो देखिए यहाँ पे ए का कुछ हिस्सा बी भी हो गया, और अगर हम बात करें तो सॉरी बी का कुछ हिस्सा क्या हो गया, ए भी हो गया, एज वेल एज अगर हम बात करें तो बी का कुछ हिस्सा यहाँ पे आपका ए का पार्ट नहीं है। दोनों बातें एक साथ यहाँ पे आपको एग्जिस्ट होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे हम इसके लिए बनाते conclusion, जैसे ये अगर स्टेटमेंट अगर हम conclusion बनाते यहाँ पे क्या कि सम बी आर ए, तो ये बात भी सही हो जाती, और some B are not A तो ये बात भी क्या हो जाती, सही हो जाती। तो ऐसे भी पॉसिबल स्ट्रक्चर आपके देखने को मिल सकते हैं, यानी कि ऐसा एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है जहां पे आपका क्या हो, ए का कुछ हिस्सा बी हो एज वेल एज ए का कुछ हिस्सा बी ना हो, दोनों बातों का एग्जिस्टेंस एक साथ आपको देखने को मिल रहा है। इसलिए यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, neither conclusion one nor conclusion two follows. क्यों? क्योंकि दोनों बातों का एग्जिस्टेंस एक साथ आपको देखने को मिल रहा है, दोनों बातें एक साथ यहाँ पे आपको सही होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है, एक पॉसिबल स्ट्रक्चर में। जबकि प्रीवियस अगर हम यहाँ पे बात करें तो दोनों के लिए ऐसा अगर यहाँ पे एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता कि जिनमें दोनों conclusion आपके एग्जिस्ट करते तो यहाँ पे भी आइदर और नहीं बनता, लेकिन आपने देखा कि यहाँ पे ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर नहीं बनाया जा सकता। दूसरे वाले केस में मैंने आपको पॉसिबल स्ट्रक्चर बना के दिखाया, कब, जब सीक्वेंस में इनके हमने क्या कर दिया, चेंज कर दिया, तो यहाँ पे एक ऐसा पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता था जहां पे आपके दोनों के दोनों conclusion यानी कि निष्कर्ष क्या करते, एग्जिस्ट करते, तो वहां पे आइदर केस आपका बनता हुआ दिखाई नहीं दिया। तो इसी कारण से यहाँ पे आपका आइदर केस बनता हुआ दिखाई नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि दोनों ही बातों का एग्जिस्टेंस एक साथ होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अभी तक हम लोगों ने क्या कुछ पढ़ा, यानी कि आइदर केस बनता है किसका किसका, सम का बनता है नो के साथ और सम नॉट का बनता है ऑल के साथ। सम नॉट और ऑल के केस में क्या बात आपको ध्यान में रखनी है, तो ये रखना है ध्यान में कि सीक्वेंस दोनों का क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों ने देखा कि सम और सम नॉट का आइदर केस नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा उसका भी हम लोगों ने यहाँ पे रीजन देखा। अब बात करेंगे नो का ऑल के साथ, नो का ऑल के साथ आइदर केस नहीं बनता तो क्यों नहीं बनता, तो सम नॉट का ऑल के साथ आइदर केस बनता है, और इसके बाद अगर हम बात करें तो सम नॉट का सम के साथ आइदर केस नहीं बनता है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे नो का ऑल के साथ आइदर केस बनता है या नहीं बनता है, बनता है तो क्यों बनता है और नहीं बनता तो क्यों नहीं बनता। तो जैसे कि हमने कहा नो ए आर बी, यहाँ पे कोई ए बी नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे कांट से, क्यों? क्योंकि ए और बी के बीच रिलेशन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। इन द सेम वे यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ऑल ए आर बी, यानी कि पूरे के पूरे ए क्या है, बी है, बी है। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी बनती कि पूरे के पूरे ए क्या हो जाए, बी हो जाए, या पूरे के पूरे ए बी ना हो। दोनों यहाँ पे आपको कंडीशन देखने को मिल सकती है एज अ पॉसिबिलिटी। तो यहाँ पे हम अगर बात करें इंडिविजुअल कंक्लूजन्स की, तो नो ए आर बी क्या हो जाएगा, कांट से हो जाएगा, और ऑल ए आर बी क्या हो जाएगा, कांट से हो जाएगा, यानी कि सभी ए बी है, यह बात भी हम कह नहीं सकते, पॉसिबिलिटी है।
और कोई भी ए बी नहीं है, यह बात भी हम कह नहीं सकते, इसकी भी क्या है, संभावना है। तो क्या दोनों बातों का एक साथ एग्जिस्टेंस हमें देखने को मिल सकता है? दोनों बातें एक साथ हमें सही होती हुई या दोनों बातें एक साथ हमें गलत होती हुई दिखाई दे सकती हैं? तो बिल्कुल दे सकती हैं। जैसे कि हमने कहा, इस बॉटल का एग्जाम्पल लिया, एक बार हमने आपसे कहा कि पूरी की पूरी बॉटल क्या है, खाली है, तो आप बोलोगे कांड से, यानी कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। और अगर मैंने कहा कि यह पूरी की पूरी बॉटल क्या है, भरी है, तो आप कहोगे हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। यानी कि अगर हम बात करें दोनों बातों के एग्जिस्टेंस की एक साथ की, तो यहाँ पे देखिए दोनों बातें एक साथ आपको गलत होती हुई जरूर दिखाई दे सकती हैं। अगर मैंने कहा कि बॉटल में इतना पानी है, बॉटल में इतना ही पानी हुआ, तो यहाँ पे नो ए आर बी वाली बात भी क्या हो गई, गलत हो गई, और ऑल ए आर बी वाली बात भी क्या हो गई, गलत हो गई। यानी कि पूरी बॉटल भरी है यह बात भी गलत हो गई, और पूरी बॉटल खाली है यह बात भी गलत हो गई। तो दोनों बातें एक साथ यहाँ पे आपको गलत होती हुई दिखाई दे रही है इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर में, इसलिए यहाँ पे आपका आइदर केस नहीं बनता। आइदर केस का मतलब मैंने क्या बताया आपको कि एक बात सही है तो दूसरी अपने आप क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, और दूसरी सही तो अपने आप पहली वाली क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। दोनों बातों का एग्जिस्टेंस एक साथ नहीं हो सकता, जबकि यहाँ पे दोनों बातें आपको एक साथ एग्जिस्ट होती हुई दिखाई दे रही है, इसलिए यहाँ पे आइदर केस नहीं बनेगा। तो चलिए अभी सस्पेंस खत्म करते हैं और मैं पानी थोड़ा सा पी लेता हूँ। हम्म तो ये हो गया आइदर पर बेस्ड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट। अब हम लोग इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो चलिए फटाफट से हम लोग क्या करेंगे, स्ट्रक्चर यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। बोला जा रहा है यहाँ पे ऑल बुल्स आर एंग्री, यानी कि सभी के सभी बुल क्या है, एंग्री हैं। और अगला हम बात करें यहाँ पे बोला है सम एंग्री आर हैप्पी, कुछ जो एंग्री हैं वो क्या है, हैप्पी हैं। तो इनका स्ट्रक्चर इस प्रकार से हम ड्रॉ करेंगे। conclusion की बात करें तो बोला जा रहा है सम बुल आर हैप्पी, कुछ बुल क्या है, हैप्पी है, तो हम इसको बोलेंगे कांड से, यानी कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। फिर आपसे बोला जा रहा है नो हैप्पी इज बुल, कोई भी जो हैप्पी है वो बुल नहीं है। तो अगर कोई भी हैप्पी बुल नहीं है, इसका एग्जिस्टेंस हुआ तो सम बुल आर हैप्पी, ये गलत हो जाएगा। और अगर यहाँ पे हम बात करें, दूसरा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे आप लोग ये ध्यान दीजिए कि यहाँ पे आपका किसके साथ बन रहा है कि सम का बन रहा है, नो के साथ। सीक्वेंस की बात करें तो देखो यहाँ पे पहले बुल है फिर हैप्पी है, जबकि यहाँ पे पहले हैप्पी है फिर बुल है। लेकिन यहाँ पे आपका सीक्वेंस मैटर नहीं करेगा, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि सम का नो के साथ सीक्वेंस मैटर नहीं करेगा। तो दोनों इंडिविजुअली क्या है, फॉल्स है। अगर हम इनके पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो आप इस पॉसिबल स्ट्रक्चर के साथ में जाते हैं तो ये पॉसिबल स्ट्रक्चर आपका अपने आप गलत हो जाएगा, और अगर आप इस पॉसिबल स्ट्रक्चर के साथ जाते हैं तो ये स्ट्रक्चर अपने आप क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दोनों पॉसिबल स्ट्रक्चर एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकते, इसलिए यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, आइदर conclusion वन और conclusion टू फॉलोज। ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें एसएससी के एग्जाम की, तो एसएससी के एग्जाम में आपको चार ही विकल्प देखने को मिलते हैं। तो इनकेस आइदर पर बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिला तो एक ऑप्शन आपका एज आइदर और का भी देखने को मिलेगा बचे हुए तीन विकल्पों के साथ। यहाँ पे मैं आपको पांच ऑप्शंस के साथ क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ। ठीक है, चलिए बात करें अगर हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की, तो अगले क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है यहाँ पे, सम अपार्टमेंट्स आर हट, कुछ अपार्टमेंट क्या है, फिर से चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है ऑल अपार्टमेंट्स आर हट्स, यानी कि सारे के सारे जो अपार्टमेंट्स हैं वो क्या है, हट है, यानी कि झोपड़ी। फिर आपसे बोला जा रहा है no hut is a building, कोई भी हट जो है वो आपका बिल्डिंग नहीं है। और लास्ट वन आपसे बोला जा रहा है ऑल बिल्डिंग्स आर कॉटेजेस, यानी कि सारे के सारे जो बिल्डिंग्स हैं वो क्या हैं, कॉटेज है। क्लियर। बात कर लेते हैं किसकी, conclusion की। तो conclusion में यहाँ से बोला, यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है no cottage is an apartment, कोई भी कॉटेज अपार्टमेंट नहीं है। तो ध्यान दीजिए, अगर हम बात करें यहाँ पे कॉटेज के अपार्टमेंट होने की पॉसिबिलिटी की, तो बिल्डिंग वाले पार्ट को अगर हम छोड़ दें तो जो रिमेनिंग पार्ट है कॉटेज का वो पूरा का पूरा अपार्टमेंट का हिस्सा हो सकता है। यानी कि अगर हम बात करें बिल्डिंग की, तो बिल्डिंग क्या है, फैमिली का छोटा मेंबर है, और जब फैमिली के छोटे मेंबर से झगड़ा है तो बड़े मेंबर का रिलेशन वहां पे देखने को मिल सकता है। इस बात के ऊपर हम लोगों ने ऑलरेडी चर्चा की हुई है। यानी कि अगर हम बात करें इसके पॉसिबिलिटी की, तो इसकी पॉसिबिलिटी हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, इसलिए हम बोलेंगे यहाँ पे कांट से। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है सम कॉटेजेस आर अपार्टमेंट। तो जैसा कि हमने कहा कि बिल्डिंग के अलावा जो रिमेनिंग पार्ट है वो अपार्टमेंट का हिस्सा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो अगर इसका सम पार्ट अपार्टमेंट हो गया तो नो कॉटेज अपार्टमेंट डेफिनेटली क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। और नो कॉटेज अपार्टमेंट अगर यहाँ पे सही है तो some cottage are apartment definitely क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। यानी कि दोनों बातें एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकती, यानी कि दोनों का इंडिविजुअल यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, कांट से। दोनों का जो यहाँ पे अगर हम बात करें conclusion, दोनों का आंसर क्या मिलेगा हमें, कांट से मिलेगा, लेकिन दोनों एक साथ एग्जिस्ट नहीं करेंगे, इसलिए आंसर क्या बनेगा यहाँ पे, आइदर conclusion वन और conclusion टू फॉलोज। ठीक है, बढ़ते हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगर अगले मैं क्वेश्चन की बात करूं तो बोला जा रहा है ऑल टेबल आर बॉटल, सारे के सारे टेबल क्या है, बॉटल है। नो बॉटल इज चेयर. फिर आपसे बोला जा रहा है सम चेयर आर पेपर, कुछ चेयर क्या है, पेपर है। बात कर लेते हैं conclusion की, तो conclusion में बोला जा रहा है सम पेपर आर टेबल, कुछ पेपर क्या है, टेबल है। तो पेपर के अगर इस हिस्से को हम छोड़ दें तो जो रिमेनिंग पार्ट है वो सम पेपर आर टेबल, यानी कि जो रिमेनिंग पार्ट है वो टेबल का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। एज वेल एज यहाँ पे अगर हम बात करें दूसरे conclusion की तो बोला जा रहा है नो पेपर इज टेबल, यानी कोई भी पेपर क्या नहीं, टेबल नहीं है। यानी कि इंडिविजुअल अगर हम देखें तो यहाँ पे भी हमें मिल रहा है कांट से और यहाँ पे भी हमें मिल रहा है कांट से। यानी कि अगर दोनों के एग्जिस्टेंस की बात करें तो दोनों का एग्जिस्टेंस एक साथ यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए अगर हम आंसर की बात करें तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पे हमारा, आइदर conclusion वन और टू फॉलोज। ठीक है, यानी कि यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि आइदर केस के लिए आपका जो सब्जेक्ट प्रेडिकेट है, अगर इसको हम चेंज कर दें, यानी कि दोनों एलिमेंट के सीक्वेंस को हम चेंज कर दें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सम और नो की बात की जा रही है। यहीं पे अगर आपसे सम नॉट और ऑल की बात करता तो सीक्वेंस डेफिनेटली क्या होना चाहिए था, सेम होना चाहिए था, अदरवाइज आपका यहाँ पे आइदर केस बनता हुआ आपको दिखाई नहीं देगा। तो अगर आइदर केस की हम बात करें तो क्या आइदर केस केवल और केवल यहाँ पे अगर हम बात करें सम का नो के साथ, सम नॉट का ऑल के साथ, क्या इसके अलावा पूरे के पूरे अगर सिलॉक्स की बात करें तो आइदर केस नहीं बनता, तो इसके अलावा भी आइदर केस आपको बनता हुआ दिखाई देगा। उसके लिए आपको वहां तक जाने की जरूरत नहीं, वहां तक आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं तो इसके अलावा भी आइदर केस आपको देखने को मिलेगा। वो कहाँ मिलेगा, तो ओनली अ फ्यू से रिलेटेड क्वेश्चंस में भी आपको आइदर और केस बनता हुआ दिखाई देता है, जो कि अपने को यहाँ पे डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है। अभी तक जो भी हम लोगों ने कंटेंट डिस्कस किया हुआ है वो आपका मोर देन इनफ है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर कोई बैंकिंग से जुड़ा हुआ एस्पिरेंट भी इस सेशन को देख रहा है तो उसके लिए भी ये काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है, यानी कि आपको कहीं ना कहीं एक रीजन के साथ में बैंकिंग में पूछे जाने वाले ऑलमोस्ट जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं वो मैं यहाँ पे ऑलरेडी आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूँ। अब हम बात करेंगे यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं, इसके बाद हम लोग बात करेंगे यहाँ पे ओनली अ फ्यू से रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स की। चलिए, अगर मैं बात करूं स्टेटमेंट की तो बोला जा रहा है ऑल हैट आर कैप, सारे के सारे हैट क्या है, कैप है। Some cap are not red, कुछ कैप जो है वो रेड नहीं है। फिर आपसे बोला जा रहा है ऑल रेड आर ब्लू, सारे के सारे रेड क्या है, ब्लू है। क्लियर। अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे conclusion की। conclusion की अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है सम हैट आर रेड, कुछ हैट क्या है, रेड है। तो अगर हम बात करें पूरा का पूरा हैट भी रेड का पार्ट हो सकता है, यानी कि हैट की अगर हम बात करें रेड के होने की पॉसिबिलिटी की तो ये बिल्कुल सही हो जाएगी, इसलिए हम इसको बोलेंगे कांट से। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है नो हैट आर रेड, कोई भी हैट रेड नहीं, तो इसको भी हम बोलेंगे कांट से, लेकिन दोनों बातों का एग्जिस्टेंस एक साथ बनता हुआ दिखाई नहीं देगा, इसलिए यहाँ पे आंसर क्या बनेगा हमारा, आइदर conclusion वन और टू फॉलोज। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन हमारा आइदर पर बेस्ड यहाँ पे है, तो फटाफट से इसको ही बना लेते हैं। Some pen are marker, some marker are wall, और फिर बोला है some paint are pen as well as wall. ठीक है, some paint are pen as well as wall, और यहाँ पे आपसे बोला है सम मार्कर आर वॉल। ठीक है, कुछ मार्कर को हम बना लेते हैं यहाँ पे वॉल, और फिर बोला है some paint are pen as well as wall.
तो ये हो गया आपका पेंट और ये हो गया आपका पेन। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो पेंट और मार्कर का कोई भी यहाँ पे हमें रिलेशन बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, जबकि हम conclusion की बात करें तो बोला जा रहा है सम मार्कर और पेंट का। यहाँ बोला जा रहा है सम मार्कर आर पेंट, कुछ मार्कर क्या है, पेंट है, तो हम क्या बोलेंगे, कांड से, यानी कि हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। इसी प्रकार यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है नो मार्कर आर पेंट, यानी कि मार्कर का कोई, कोई, कोई भी हिस्सा पेंट नहीं है, तो इसकी भी क्या बनेगी, पॉसिबिलिटी बनेगी, यानी कि जितना ही होने की संभावना होती है उतनी ही ना होने की भी संभावना होती है, यानी कि यहाँ पे भी हम बोलेंगे कांड से। और आंसर की बात करें तो आंसर क्या बन जाएगा, आइदर conclusion वन और टू फॉलोज। ठीक है, तो ये हो गई बात किसकी, ये हो गई बात आइदर की। अब हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे ओनली अ फ्यू, और ओनली अ फ्यू को समझने के लिए यहाँ पे हमारे पास कुछ इमेजेस हैं जिसकी हेल्प से हम लोग यहाँ पे ओनली अ फ्यू को समझने का प्रयास करेंगे। तो ओनली अ फ्यू का मतलब क्या होता है, केवल कुछ। हिंदी की बात करें तो केवल कुछ। तो मान लेते हैं अगर हम इस वाले स्ट्रक्चर की बात करें, इस वाले स्ट्रक्चर में आपको एक बास्केट दिखाई दे रही है और इसमें अगर हम बात करें कुछ आम आपको रखे हुए दिखाई दिए हैं। इन आमों के बारे में अगर मैं आपको एक स्टेटमेंट दूं, यानी कि अगर मैं कहूं कि केवल कुछ आम क्या है, पके हैं, केवल कुछ आम पके हैं, तो मैंने आपको क्या स्टेटमेंट दिया, केवल कुछ आम पके हैं, यानी कि कुछ आम के पके होने की जानकारी दी, इसके अलावा मैंने आपको कोई जानकारी नहीं दी। अब ध्यान दीजिए, मैंने कहा केवल कुछ आम पके हैं, इट मीन्स मैंने यहाँ पे जो रिमेनिंग आम है, कुछ को अगर हम छोड़ दें, कुछ को अगर हम छोड़ दें तो जो रिमेनिंग आम है वो डेफिनेटली पके हुए नहीं होंगे, वो सड़े हो सकते हैं, खराब हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन वो पके हुए नहीं होंगे। यानी कि मैंने आपको कुछ आम के पके हुए होने की जानकारी दी, बाकी के जो आम है उसके बारे में मैंने आपको जानकारी नहीं दी। लेकिन यहाँ पे एक बात तो बिल्कुल डेफिनेट है कि कुछ को अगर छोड़ दिया जाए, कुछ को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी के आम पके हुए नहीं होंगे, पके हुए नहीं होंगे। जैसे अगर मैं बात करूं इन बॉटल्स की, यहाँ पे आपको कुछ बॉटल्स दिखाई दे रही हैं, वाटर बॉटल्स। तो अगर मैंने आपसे कहा केवल कुछ बॉटल्स ही क्या है भरी, केवल कुछ बॉटल भरी है, इट मीन्स मैंने आपको यहाँ पे किसी के बॉटल, किसी भी बॉटल के खाली होने की जानकारी नहीं दी, लेकिन मैंने आपको जानकारी क्या दी, केवल कुछ बॉटल भरी है। तो कुछ बॉटल को अगर हम छोड़ दें तो रिमेनिंग बॉटल अपने आप यहाँ पे खाली होने की इंफॉर्मेशन हमें इस सेंटेंस में मिलती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि अगर हम किसी क्लास की बात करें, मान लेते हैं एक कोई एक क्लास है, इस क्लास में 20 बच्चे हैं, ठीक है, इस क्लास में 20 बच्चे हैं, तो हमने कहा केवल कुछ ही बच्चे क्या हैं इंटेलिजेंट, हमने कहा केवल कुछ बच्चे क्या हैं इंटेलिजेंट हैं। तो अब कुछ को छोड़ दीजिए, कुछ को छोड़ देंगे तो क्या हो जाएंगे, बाकी के बच्चे इंटेलिजेंट नहीं होंगे। तो इंटेलिजेंट नहीं है तो क्या है, विद्वान हो सकते हैं, ठीक है, कुछ भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इंटेलिजेंट नहीं है तो मूर्ख ही होगा, हमेशा नेगेटिव क्यों सोचते हो भाई, ठीक है। तो यानी कि अगर हम कुछ बच्चों को छोड़ दें तो बाकी के बच्चे क्या है, इंटेलिजेंट नहीं होंगे। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे अगर हमने कहा किसी एग्जाम में 100 बच्चे अपीयर हुए, किसी एग्जाम में 100 बच्चे अपीयर हुए, तो हमने कहा केवल कुछ ही बच्चों ने क्या किया, एग्जाम पास किया, एग्जाम क्वालिफाई किया। केवल कुछ ही बच्चों ने क्या किया, एग्जाम क्वालिफाई किया। तो ये बात अंडरस्टूड है कि 100 के 100 बच्चे एग्जाम क्वालिफाई नहीं किए, उसमें कुछ बच्चे डेफिनेटली ऐसे हैं जिन्होंने एग्जाम को क्वालिफाई नहीं किया। तो ओनली अ फ्यू के केस में क्या होता है, ओनली अ फ्यू के केस में हमें एक अगर पॉजिटिव स्टेटमेंट दिखाई दे रहा है, only a few A are B मान लीजिए दिखाई दे रहा है, तो कुछ ए बी है, यह बात तो निश्चित है, लेकिन उस केस में सभी के सभी ए कभी भी बी नहीं हो सकते। लेकिन ये, यानी कि ये बात बिल्कुल क्या होगी, अंडरस्टूड होगी कि अगर हमने कहा only a few A are B, only a few A are B, तो स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ ए बी है, ये बात तो निश्चित है, लेकिन पूरा का पूरा ए कभी भी बी नहीं हो सकता। यानी कि इसको हम अपनी सुविधा के लिए ऐसे समझेंगे कि कुछ ए क्या है, बी है, as well as some A are not B. यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे पॉसिबिलिटी की, तो पॉसिबिलिटी यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यानी कि अगर हम बात करें all A being B is a possibility, तो ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, यानी कि सभी के सभी ए कभी भी बी नहीं हो सकते। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात करें all B being A is a possibility, तो ये बात क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। यानी कि पूरे के पूरे ए यहाँ पे बी, सॉरी पूरे के पूरे जो बी हैं वो ए हो सकते हैं। यानी कि only a few A are B अभी भी यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है कि केवल कुछ ए क्या है, बी है। तो यहाँ पे देखेंगे तो कुछ ए तो बी होंगे, एज वेल एज ए का एटलीस्ट कुछ ऐसा हिस्सा होगा जो बी का पार्ट नहीं होगा। ये इन्फॉर्मेशन भी अपने आप हमें बनती हुई दिखाई देगी। तो जो कंडीशन यहाँ पे हमारी बनती है only a few A are B के साथ में, इन द सेम वे वही कंडीशन हमारी बनेगी किसके साथ में, ओनली अ फ्यू नॉट के साथ में। बिल्कुल वही कंडीशन बनेगी, कोई भी अंतर आपको होता हुआ नहीं दिखाई देगा। जैसे कि अगर इस टोकरी में मैं रखे गए आमों के बारे में इंफॉर्मेशन में थोड़ा सा बदलाव करूं और अगर मैं यहाँ पे कहूं कि केवल कुछ आम पके नहीं हैं, केवल कुछ आम पके नहीं है, तो मैंने आपको एक यहाँ पे नेगेटिव इंफॉर्मेशन दी, यानी कि कुछ आम के ना पके होने की जानकारी दी। केवल कुछ आम पके नहीं है, इट मीन्स कि यहाँ पे जो बाकी के आम हैं वो पके हुए होंगे, यानी केवल कुछ को छोड़ दिया जाए तो जो बाकी के आम है वो क्या हो जाएंगे, पके हुए होंगे। मैंने कहा केवल कुछ बॉटल यहाँ पे खाली नहीं है, केवल कुछ बॉटल खाली नहीं है, यानी कि अगर हम बात करें बाकी बॉटल्स की तो बाकी के बाकी बॉटल्स क्या है, डेफिनेटली भरी हुई होंगी। यानी कि उसी क्लास के अगर हम 20 स्टूडेंट्स की बात करें तो हमने कहा केवल कुछ स्टूडेंट्स इंटेलिजेंट नहीं है, इट मीन्स कि जो बाकी के स्टूडेंट है वो डेफिनेटली क्या है, इंटेलिजेंट है। यानी कि अगर हम बात करें किसी एग्जाम में 100 बच्चे अपीयर हुए तो हमने कहा केवल कुछ बच्चों ने एग्जाम क्वालिफाई नहीं किया, इसका मतलब कि बाकी के बच्चों ने क्या किया, एग्जाम क्वालिफाई किया। इन द सेम वे अगर हम यहाँ पे कहेंगे केवल कुछ ए बी नहीं है, तो केवल कुछ ए बी नहीं है, यानी कि ए का डेफिनेटली इस हिस्से को छोड़ दिया जाए तो बाकी का पार्ट ऐसा होगा, या एटलीस्ट कुछ हिस्सा ऐसा होगा जो डेफिनेटली क्या होगा, बी का पार्ट होगा। तो चाहे आपको only a few A are B से रिलेटेड स्टेटमेंट देखने को मिले या फिर आपको only a few A are not B से रिलेटेड स्टेटमेंट देखने को मिले, दोनों ही केस में कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे अगर हम पॉसिबिलिटी की बात करें तो all A being B is a possibility क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, जबकि all B being A is a possibility, सारे के सारे बी के ए होने की संभावना है, ये बात क्या हो जाएगी, सही होती हुई आपको दिखाई देगी। चलिए बात कर लेते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस की। यहाँ पे पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा आप लोगों के लिए, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, नहीं बनाएंगे तो। चलिए बात कर लेते हैं स्टेटमेंट की। तो स्टेटमेंट में बोला जा रहा है only a few trees are green, यानी कि केवल कुछ ट्री क्या है, ग्रीन है। तो कुछ ट्री तो ग्रीन होंगे होंगे, एज वेल एज ट्री का एटलीस्ट कुछ हिस्सा ऐसा होगा जो कि कभी भी ग्रीन का पार्ट नहीं हो सकता, ठीक है। फिर हम बात करेंगे नो ग्रीन इज लीफ, कोई भी ग्रीन क्या नहीं है, लीफ नहीं है, कोई भी ग्रीन लीफ यानी कि पत्ती का पार्ट नहीं है। फिर यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है सम लीफ आर फ्लावर्स, कुछ लीफ क्या है, फ्लावर्स है, तो ये हो गया आपका फ्लावर। क्लियर, ये हो गया आपका दिए गए स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो हमें स्ट्रक्चर बनाना था। अब बात करेंगे conclusion की, तो बोला जा रहा है some trees being green is a possibility, यानी कि कुछ पेड़ों के हरे होने की संभावना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें only a few trees are green, कुछ ट्री आपको ऑलरेडी क्या दिया हुआ है, ग्रीन दिया हुआ है, तो जब कुछ पेड़ क्या है, हरे हैं, तो कुछ हरे भी क्या होंगे, पेड़ होंगे। तो बोला कुछ पेड़ों के हरे होने की संभावना है, some trees being green is a possibility, जो कि हमें ऑलरेडी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे बच्चों के डाउट्स होते हैं, तो इस डाउट को भी मैं क्लियर करने का प्रयास करूंगा अभी इसी सेशन में। तो बोला जा रहा है some trees being green is a possibility, यानी कि कुछ पेड़ के हरे होने की संभावना है, तो क्या ये बात सही होगी या ये बात गलत होगी? क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमें पता है कि कुछ पेड़ क्या है, हरे हैं। तो इसको लेकर के भी अगर मैं बात करूं, मैं एक ऑफलाइन सेशन का थोड़ा सा यहाँ पे डिस्कशन करना चाहूँगा आप लोगों के साथ। वाक्य, यानी कि अगर हम बात करें, एक बार क्या था कि क्लास में पढ़ा रहा था सिलॉग्स, और सिलॉग्स में कुछ इसी प्रकार का हमें conclusion देखने को मिला, जहां पे आपका स्टेटमेंट में जो बात दिखाई दे रही थी वो बात ऑलरेडी क्या थी, यहाँ पे पॉसिबिलिटी के साथ लिखी हुई थी। तो मैंने कहा कि पॉसिबिलिटी के साथ अगर हम बात करें, जो आपका आ, अगर हम बात करें conclusion सही है, वो पॉसिबिलिटी के साथ में गलत माना जाएगा, यानी कि वो सही नहीं माना जाएगा।
तो हुआ क्या कि हर एक चीज़ के रीज़न और logic की मैं बात कर रहा था, और रीज़न और logic की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे भी एक जो हमारे प्रिय विद्यार्थी थे उन्होंने इसके लिए भी logic का कहीं ना कहीं जिक्र किया कि इसके लिए भी एक सर logic दिया जाए हमें, और हम क्यों मान लें कि जो बात यहाँ पे ऑलरेडी सही है जब उसमें हमने पॉसिबिलिटी लगा दिया तो वो बात क्यों गलत हो जाएगी, यानी कि उसको हमें क्यों नहीं मानना पड़ेगा। इसके लिए भी उनको logic चाहिए था। तो उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि जैसे कि मान लेते हैं अगर कोई आम वाला ठेले पे आम बेच रहा है और उसने आम का एक साइन बोर्ड लगा रखा है मैंगो करके, तो उसने कौन सा गुनाह कर दिया, आम बेच भी रहा है और बोर्ड भी लगा दिया। तो मैंने कहा एक तो पहली चीज़ तो रिलेट नहीं कर रहा है, बट चलिए फिर भी आपके अंदर जिज्ञासा है तो फिर थोड़ा अगल बगल के स्टूडेंट्स का सपोर्ट आना शुरू होता है कि सर मान लीजिए कि ठेले वाला ठेला यहाँ लगाता है, बैठा कहीं और हो तो किसी को पता ही ना हो कि ये आम है, तो मैंने कहा सही कह रहे हो कि दूसरे गोले से आया होगा, है तो भाई इसी गोले का प्राणी, ठीक है। अब यहाँ पे मुद्दा ये था कि चाहिए था सामने वाले को रीज़न कि जो चीज़ क्या है एक्चुअल में एग्जिस्ट करती है, वहाँ पे पॉसिबिलिटी अगर जुड़ जाता है तो वो क्यों गलत माना जाएगा। तो मैंने कहा ठीक है भाई, आराम से कूल माइंड, क्लास का माहौल एकदम आराम से नॉर्मल करते हैं और उसके बाद इस चीज़ को डिस्कस करते हैं। मैंने कहा जानना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा जी सर जानना चाहते हैं। तो मैंने कहा ठीक है, आ, आप खड़े हो जाइए क्लास में। इन जनरल ऐसा होता नहीं कि मैं क्लास में किसी को खड़ा करूं, लेकिन फिर भी जिज्ञासा थी जानने की, तो हमने कहा चलिए ठीक है आप खड़े हो जाइए। तो उनको मैंने क्लास में खड़ा किया, फिर उनसे मैंने पूछा कि ये बताइए आप मेल हैं कि फीमेल? तो कहते हैं सर ये क्या पूछ रहे हैं। तो हमने कहा भाई आपको जानना है तो आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि आप मेल हो कि फीमेल हो। तो उन्होंने कहा कि सर मेल हैं। तो मैंने कहा पक्का कोई डाउट तो नहीं है कि आप मेल हैं? तो उन्होंने बोला थोड़ा एग्रेशन में कि अरे सर जो पूछना है वो पूछिए ना, ये क्या पूछ रहे हैं मेल फीमेल। हमने कहा भाई बताओ ना कि आप डेफिनेटली मेल है ना? तो बोले कि हाँ सर हम मेल हैं। तो हमने कहा ठीक है, हम आपके लिए यहाँ पे दो सेंटेंसेस बोल रहे हैं, ठीक है, और आपको बताना है कि इनमें से कौन सा वाला सेंटेंस सही है। तो एक सेंटेंस में हमने आपसे कहा कि आप एक मेल हैं, यानी कि आप एक पुरुष हैं, और दूसरा आप पुरुष हो सकते हैं। तो बताइए कौन सा वाला सेंटेंस सही है। इसके आगे मुझे कुछ भी एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और आई होप कि यहाँ पे आपको भी क्लियर हो गया होगा। यानी कि अगर भाई ये अगर हम मैं बोलूँ कि ये मार्कर है तो इस मार्कर को मार्कर करने में क्या तकलीफ है। अब इसको कहोगे ये मार्कर हो सकता है, ये कहोगे ये स्मार्ट बोर्ड हो सकता है, है? जो चीज़ आपको ऑलरेडी दिखाई दे रही कि ये स्मार्ट बोर्ड है तो ये स्मार्ट बोर्ड हो सकता है, ये क्या हो जाएगी बात गलत हो जाएगी। अगर आपको ये दिखाई दे रहा है कि ये मार्कर है तो ये मार्कर हो सकता है, क्या हो जाएगी गलत हो जाएगी। इसी प्रकार जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि कुछ ट्रीज क्या है ग्रीन है। तो यहाँ पे कुछ पेड़ के हरे होने की संभावना, ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। तो जो बात आपकी ऑलरेडी क्या कर रही है, एग्जिस्ट कर रही है, वहां पे जब हम पॉसिबिलिटी जोड़ते हैं तो वो गलत हो जाएगी। क्यों गलत हो जाएगी, तो आई होप कि यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए बात कर लेते हैं बचे हुए कंक्लूजन्स की, बात कर लेते हैं बचे हुए कंक्लूजन्स की। यहाँ पे बोला जा रहा है some trees are not green, कुछ ट्रीज ग्रीन नहीं है। तो ये बात भी है हमें दिखाई दे रही कि कुछ पेड़ का हिस्सा क्या है जो कि ग्रीन का पार्ट कभी भी नहीं हो सकता, तो ये क्या हो गया, सही हो जाएगा। फिर यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है all flowers can be, all flowers can be trees, यानी कि सारे के सारे जो फूल हैं वो पेड़ हो सकते हैं। तो ये हो गया आपका फ्लावर और ये हो गया ट्री। तो सारे के सारे फ्लावर अगर हम देखें तो ये ट्री का पार्ट हो सकता है। ये बात क्या होगी, सही होगी। सही होगी तो क्या इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता है? बिल्कुल बनाया जा सकता है। तो मैं पॉसिबल स्ट्रक्चर यहाँ पे आपको बना के दिखा दे रहा हूँ। सारे के सारे फ्लावर्स को पहले क्या बना लेते हैं, ट्री बना लेते हैं, ठीक है। फिर ये हो गया आपका ट्री, और कुछ ट्री क्या नहीं है, कुछ ट्री ग्रीन है एज वेल एज ट्री का कुछ हिस्सा ग्रीन नहीं है, ये बना लेते हैं। फिर आपसे बोला गया था कोई भी जो ग्रीन है वो क्या नहीं है, लीफ नहीं है, कोई भी ग्रीन जो है वो लीफ नहीं है, और कुछ लीफ क्या है आपके, फ्लावर है। तो ये हो गया कुछ लीफ फ्लावर है और कोई भी ग्रीन आपका लीफ नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो सारी की सारी बातें आपको एग्जिस्ट होती हुई दिखाई देंगी, एज वेल एज आपका ये थर्ड वाला conclusion भी आपको एग्जिस्ट होता हुआ दिखाई देगा। जैसे कि only a few trees are green, केवल कुछ ट्रीज क्या है, ग्रीन है, तो ट्री का कुछ हिस्सा ग्रीन है एज वेल एज कुछ हिस्सा ग्रीन नहीं है। इसके आगे अगर मैं बात करूं तो नो ग्रीन इज लीफ, कोई भी ग्रीन लीफ नहीं, तो कोई भी ग्रीन लीफ नहीं, ये भी आपको एग्जिस्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे की अगर मैं बात करूं तो सम लीफ आर फ्लावर, कुछ लीफ फ्लावर है, ये बात भी आपको बिल्कुल यहाँ पे एग्जिस्ट होती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। तो पॉसिबल स्ट्रक्चर पे आपका कमांड होना जरूरी है, जिससे कि आप पूछे गए कंक्लूजन्स को आसानी से ड्रॉ कर सकें। जब पॉसिबल स्ट्रक्चर पे कमांड हो जाएगा तो ये सारी चीजें आपको बिल्कुल माइंड में ही ड्रॉ होती हुई दिखाई देंगी, आपको अलग से बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जब आप क्या कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तो चीजों को बना करके देखिए कि क्या ऐसी पॉसिबिलिटी बनाई जा सकती है। तो करते करते जब आप प्रैक्टिस हो जाएगी आपके ठीक ठाक क्वेश्चंस की, तो आपको ये बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बिल्कुल आपके माइंड में सारी चीजें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले अगर मैं यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूं तो बोला है no RAM is hard disk, कोई भी रैम क्या नहीं, हार्ड डिस्क नहीं है। फिर आपसे बोला है only few hard disk are CPU, केवल कुछ हार्ड डिस्क क्या है, सीपीयू है। तो कुछ हार्ड डिस्क तो सीपीयू होंगे, as well as hard disk का कुछ पार्ट हम अपनी सुविधा के लिए बना के रख लेते हैं इस प्रकार से कि सीपीयू नहीं हो सकता। फिर यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ऑल सीपीयू आर कीबोर्ड, सारे के सारे सीपीयू जो है वो क्या है, कीबोर्ड है। तो चलो भैया सारे के सारे सीपीयू को हम लोग बना लेते हैं कीबोर्ड।
ठीक है, बात करते हैं conclusion की। तो conclusion में दिया है all RAM being keyboard is a possibility, सारे के सारे रैम जो है वो कीबोर्ड हो सकते हैं, इसकी संभावना है। तो बिल्कुल यहाँ पे जो रैम का हिस्सा है वो पूरा का पूरा कीबोर्ड का भी पार्ट हो सकता है, एज वेल एज वो सीपीयू का भी पार्ट हो सकता है, यानी कि पॉसिबिलिटी इसकी क्या हो जाएगी, ट्रू हो जाएगी। पॉसिबल स्ट्रक्चर आप बना करके देख लेंगे। All hard disk being CPU is a possibility, सारे के सारे हार्ड डिस्क सीपीयू हो जाए इसकी संभावना, तो ये बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। क्यों गलत हो जाएगी? क्योंकि यहाँ पे आपको बोला है only few hard disk are CPU, यानी कि केवल कुछ हार्ड डिस्क की क्या है, सीपीयू है। इट मींस यह बात अंडरस्टूड है कि हार्ड डिस्क का एटलीस्ट कुछ हिस्सा ऐसा होगा जो कि सीपीयू का पार्ट नहीं हो सकता। तो all hard disk being CPU is a possibility क्या हो जाएगा यहाँ पे, गलत हो जाएगा। आंसर की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा, ओनली conclusion वन फॉलोज। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो सम पेन्स आर कॉपीज, कुछ पेन क्या है, कॉपीज हैं, कुछ पेन कॉपी है। Only a few copies are ink, केवल कुछ कॉपी क्या है, इंक है, और नो इंक इज पेन। ठीक है, only a few copies are ink, और फिर बोला आपसे no ink is a pen, कोई भी इंक पेन नहीं है। तो ये हो गया आपका क्या, स्ट्रक्चर। अब अगर हम बात करें यहाँ पे conclusion की, तो all ink being copies is a possibility, सारे के सारे इंक कॉपी हो सकते हैं, इसकी संभावना है। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा था, only a few A R B अगर दिया है और all B being A is a possibility पूछता है, तो ये बात क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी। उसी प्रकार का यहाँ पे आपको conclusion दिखाई दे रहा है, तो ये conclusion भी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, यानी कि सारे के सारे इंक को हम कॉपी बना सकते हैं, लेकिन सारे के सारे कॉपी को हम इंक नहीं बना सकते। Only a few copies are pen, केवल कुछ कॉपी क्या है, पेन है, केवल कुछ कॉपी ही क्या है यहाँ पे पेन है। अगर इसकी बात हम करें तो देखो कॉपी का जो कुछ हिस्सा है वो तो आपको पेन में दिखाई दे रहा है, लेकिन कॉपी का कुछ हिस्सा पेन में नहीं होगा, क्या ऐसा भी दिखाई दे रहा है? तो ऐसा भी आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर होता हुआ दिखाई दे रहा है, नहीं कि कॉपी का ये वाला जो हिस्सा है ये कभी भी पेन का पार्ट नहीं हो सकता, यानी कि कुछ हिस्सा कॉपी का पेन है एज वेल एज कॉपी का कुछ हिस्सा पेन नहीं है, यानी कि ओनली अ फ्यू की कंडीशन को ये सेटिस्फाई कर रहा है। ओनली फ्यू का मतलब क्या होता है, कुछ हिस्सा तो पार्ट हो एज वेल एज कुछ हिस्सा पार्ट ना हो, तो दोनों ही बातें यहाँ पे दिखाई दे रही, तो only a few copies are pen, ये बात भी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। यानी कि आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, both conclusion one and two follow. ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन की। तो अगर इस क्वेश्चन की हम बात करें तो some mobiles are not phones, कुछ मोबाइल जो है वो फोन नहीं है।
फिर आपको दिया है सम मोबाइल्स आर एंड्रॉइड, कुछ मोबाइल्स क्या है, एंड्रॉइड है, और यहाँ पे some phones are Android. Okay, तो एक स्ट्रक्चर हम इस प्रकार से बनाते हैं जिसमें आपका कुछ मोबाइल भी क्या हो जाए, एंड्रॉइड का हिस्सा हो जाए, और कुछ फ़ोन भी क्या हो जाए, एंड्रॉइड का हिस्सा हो जाए। यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं some mobiles are not phone, mobile का कुछ हिस्सा फ़ोन नहीं है। All mobiles, sorry all mobiles are Android था, गड़बड़ बन गया, फिर से बना देता हूँ इसको। Some mobiles are not phones, एक छूट गया था, कुछ मोबाइल क्या नहीं है, फ़ोन नहीं है। और यहाँ पे दिया है कि ऑल मोबाइल्स आर एंड्रॉइड, सारे के सारे मोबाइल क्या है, एंड्रॉइड है, एज वेल एज कुछ फ़ोन आपके क्या है, एंड्रॉइड है। तो ये हो जाएगा आपका एंड्रॉइड, ठीक है। तो ऑल मोबाइल्स आर एंड्रॉइड हो गया, और यहाँ पे सम फोन्स आर एंड्रॉइड, यानी कि फ़ोन का भी कुछ हिस्सा क्या है, एंड्रॉइड का पार्ट है। अब अगर हम बात करें conclusion की, तो बोला जा रहा है only few Androids are not phone, केवल कुछ एंड्रॉइड फोन नहीं है। तो मैंने कहा ओनली अ फ्यू पूछे या ओनली अ फ्यू नॉट पूछे, दोनों बातें क्या होती हैं, सेम होती हैं। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान दीजिए तो ये पूरा का पूरा मोबाइल क्या है, एंड्रॉइड का पार्ट है, एज वेल एज अगर हम इस पर्टिकुलर पार्ट की बात करें जो कि क्या है, फ़ोन का पार्ट नहीं है, वह भी क्या होगा, एंड्रॉइड का पार्ट होगा। यानी कि एंड्रॉइड का ये वाला जो हिस्सा है, यानी ये जो सम पार्ट है, ये फ़ोन का पार्ट नहीं है, ये बात क्या है, सही है। तो आप कहेंगे ये बात बिल्कुल सही है। साथ ही साथ अगर हम बात करें एंड्रॉइड के सम पार्ट की, यानी कि इस वाले हिस्से की, तो एंड्रॉइड का सम पार्ट क्या है, फ़ोन का पार्ट है, ये बात भी क्या है, सही है। तो ओनली अ फ्यू पूछे या ओनली अ फ्यू नॉट पूछे, दोनों बातें क्या होंगी, सेम होंगी। यानी कि एंड्रॉइड का कुछ हिस्सा फ़ोन का पार्ट है, एज वेल एज एंड्रॉइड का कुछ हिस्सा फ़ोन का पार्ट नहीं है, तो ये बात भी आपको यहाँ पे बनती हुई दिखाई दे रही। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो all Android being mobile is a possibility, पूरे के पूरे एंड्रॉइड मोबाइल हो जाए इसकी संभावना है। तो अगर हम बात करें पूरे के पूरे एंड्रॉइड के मोबाइल होने की संभावना, तो ये बात क्या हो जाएगी, बिल्कुल ट्रू हो जाएगी। क्यों ट्रू हो जाएगी, क्योंकि अगर हम बात करें इस मोबाइल के और फोन की, मोबाइल और फोन के रिलेशन की बात करें तो केवल इसी पोर्शन पे हमें डाउट है। यानी कि अगर हम बात करें, जब हम बोलते हैं some A are not B, जब हम बोलते हैं some A are not B, तो आपने देखा था कि पूरा का पूरा बी जो है वो ए का हिस्सा हो सकता है। इसी प्रकार पूरा का पूरा जो पी है, यानी कि जो पूरा का पूरा यहाँ पे फोन है, वो क्या हो सकता है, एम का पार्ट हो सकता है। तो जब एम का पार्ट हो सकता है तो ऑब्वियस सी बात है, अगर हम बनाएं इसका पॉसिबल स्ट्रक्चर, तो ये हो जाएगा Android equals to mobile, Android equals to mobile, यानी कि सारे के सारे एंड्रॉइड क्या हो गए, मोबाइल हो गए। यहाँ पे हमने बना लिया क्या, फोन, और मोबाइल का जो कुछ हिस्सा है वो क्या नहीं है, फोन का पार्ट नहीं है। यानी कि इसके पॉसिबल स्ट्रक्चर की बात करें तो इस प्रकार से बनाया जा सकता है, यानी कि इसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल बनाई जा सकती है। ये आंसर भी क्या हो जाएगा, सही, ये conclusion भी हो जाएगा सही। यानी आंसर की बात करें तो बोथ conclusion 1 एंड 2 क्या, सॉरी ये नहीं, बोथ conclusion ये भी नहीं, यहाँ पे आपका जो बनेगा आंसर बनेगा यहाँ पे both conclusion one and two follows. यदि निष्कर्ष दो और तीन नहीं होगा, एक और दो होगा, ऑप्शन में करेक्शन कर लीजिएगा, तीसरा यहाँ पे है ही नहीं, ठीक है। चलिए आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा, if both conclusion one and two follow, ठीक है, इसका एक पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाया जा सकता था। तो अगर हम बात करें सिलॉक्स की, तो ये हो गया आपका सिलॉक्स का सेशन, जहां पे हम लोगों ने क्या किया, basic as well as either case, साथ ही साथ ओनली अ फ्यू पर बेस्ड क्वेश्चंस भी हम लोगों ने डिस्कस किए। तो क्या ये कंप्लीट सिलॉक्स है? मैंने कहा आपके एग्जाम में जितना पूछा जाता है कहीं ना कहीं उससे कहीं ज़्यादा मैंने आपको कंटेंट ऑलरेडी डिलीवर कर दिया। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो कंटेंट है ये क्या है, मोर देन इनफ है। लेकिन अगर हम बात करें सिलॉक्स की, तो सिलॉक्स में इसके अलावा भी बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि अगर हम बात करें ओनली केस, या हम बात करें नन बट, ठीक है, ऑल बट, इस प्रकार से भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं जो कि आपको अभी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने कहा जो कंटेंट है वो क्या है, मोर देन इनफ है। इसी पे आप प्रैक्टिस करिए, यहीं पे अभी आपको बहुत सारे डाउट्स देखने को मिलेंगे। अभी जो आपको प्रैक्टिस सीट प्रोवाइड कराई जाएगी या जो आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं उन्हीं में आपको बहुत सारे डाउट्स होंगे, जिसके लिए आपके पास टेलीग्राम ग्रुप है, वहां पे आप क्या कर सकते हैं, हमसे डिस्कस कर सकते हैं अपने डाउट्स को, और अपना डाउट आप क्या कर सकते हैं हमारे साथ में क्लियर कर सकते हैं। अगर बात करें सिलॉक्स की, तो मैंने कहा सिलॉक्स को फिर मैं एक लाइव सेशन में लेकर के आऊँगा, मैराथन क्लास, जहां पे आपके सिलॉक्स से जुड़े ए टू जेड कॉन्सेप्ट्स को विद रीजन विद logic हम लोग बिल्कुल डिटेल से, जैसा कि अभी हमने डिस्कस किया, आपके साथ कम्युनिकेट करते हुए सीखेंगे और डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने कहा जो कंटेंट मैंने डिलीवर किया, अगर आप आइदर केस नहीं भी पढ़ते हैं तो भी आपके पास जो कंटेंट है वो क्या है, मोर देन इनफ है। लेकिन इन केस अगर आ जाता है पॉसिबिलिटी जैसे कि बनती है, तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.